दोस्तों, Bhu aadhaar card के बारे में तो आपने कहीं ना कहीं से ज़रूर सुन ही लिया होगा। सरकार ने अभी पिछले बजट में ही इसका अनाउंसमेंट किया हुआ है कि सभी लोगों का Bhu aadhaar card बनाया जाएगा। इसकी जानकारी मैंने पिछले एक वीडियो में दी भी है, लेकिन उसमें कुछ बातें रह गई थी बतानी, जिनको कि मैं भी इस वीडियो में कवर करने की कोशिश करूंगा। हालांकि उसमें भी काफ़ी चीज़ें मैंने बताई थी, लेकिन कुछ चीज़ें हैं जो उसमें छूट गई थी, तो इसलिए मैं आज दोबारा से इस वीडियो को बना रहा हूं और जो चीज़ें उसमें छूट गई उनको मैं कवर करने की पूरी कोशिश करता हूं। तो देखिए, Bhu aadhaar card जो अभी बनाने का आदेश सरकार ने दिया हुआ है उसके कुछ कारण हैं और उससे लोगों को काफ़ी फ़ायदे भी होने वाले हैं और इसीलिए सरकार ने इस कार्ड को बनाने का निर्णय लिया है। सबसे पहले बात करते हैं कि आखिर ये Bhu aadhaar card है क्या। तो देखिए, जैसे हर व्यक्ति का आधार कार्ड होता है, उसी प्रकार से हर व्यक्ति का Bhu aadhaar card भी बनाया जाएगा। और आधार कार्ड में व्यक्ति की व्यक्तिगत डिटेल होती है, यानी हर कोई भी व्यक्ति जो होता है उसकी पर्सनल जानकारी होती है, उसके जो डॉक्यूमेंट्स होते हैं वो उससे अटैच होते हैं। उसी प्रकार से जो आपका Bhu aadhaar बनाया जाएगा उसमें आपकी जो संपत्ति होगी, यानी कि कहने का मतलब जो भूमि होगी, खेत होंगे आपके, वो उसमें ऐड किए जाएंगे। आपने देखा होगा कि ज़मीन को लेकर भी बहुत सारे विवाद होते रहते हैं। कई बार होता है हिस्से बंटवारे को लेकर लोगों में झगड़ा होता है, कई बार होता है कि एक दूसरे की ज़मीन कोई ले लेता है या फिर कोई बोलता है ये मेरी ज़मीन है, ये मेरी ज़मीन है। इस प्रकार के बहुत सारे विवाद होते रहते हैं और आपस में लो, भी लोग घर परिवार में झगड़ते रहते हैं और ज़मीन को लेकर। इन्हीं सब चीज़ों को देखते हुए सरकार ने निर्णय लिया है कि सभी का Bhu aadhaar बनाया जाएगा। अब ये काम किस प्रकार से करेगा और इससे फ़ायदा क्या होगा, ये मैं आपको बताता हूँ। तो देखिए, जैसे आपका आधार कार्ड होता है और उसके माध्यम से जब आपका पैन कार्ड बनता है तो आपका सिर्फ एक ही पैन कार्ड बनता है, आप दूसरा नहीं बनवा सकते। उसी प्रकार से आधार कार्ड से लिंक जो भी आईडी होती है आपकी, वो एक ही बनती है, आप दूसरी नहीं बनवा पाएंगे क्योंकि वो वहाँ पर शो हो जाता है। और आधार कार्ड भी आप अपना एक ही बना सकते हैं। उसी तरीके से आपका Bhu aadhaar भी बनाया जाएगा, उसमें भी सेम यही चीज़ रहेगी, बस फ़र्क इतना रहेगा कि Bhu aadhaar में आपकी ज़मीन ऐड होगी, आपके ज़मीन की डिटेल रहेगी, आपका जो भी खेत होगा, जो भी ज़मीन होगी उसकी डिटेल वहाँ पर ऐड की जाएगी। अब जैसे कि आपके पास में ज़मीन है, कुछ खेत है आपका, आपका Bhu aadhaar card बनेगा और Bhu aadhaar card में आपका खेत ऐड कर दिया जाएगा। कितना क्षेत्रफल है उसका, क्या लोकेशन है, किस जगह पर है, लगभग लगभग इसमें सारी जानकारी ऐड कर दी जाएगी। और उसी प्रकार से हर व्यक्ति का बनेगा, जिसके भी नाम पर ज़मीन होगी उसका Bhu aadhaar बनाया जाएगा और उसकी ज़मीन को उस आधार में ऐड कर दिया जाएगा। अब उससे होगा क्या, देखिए सब कुछ डिजिटल हो जाएगा। तो ऐसे में जब सभी की ज़मीन डिजिटल हो जाएगी तो वहाँ पर विवाद की संभावना काफ़ी कम हो जाएगी। और अभी कुछ दिनों बाद में इसकी एक ऐप भी लॉन्च की जाएगी और उस ऐप के माध्यम से आप अपना Bhu aadhaar का जो नंबर होगा, जैसे आधार में बारह अंकों का नंबर होता है, उसी प्रकार से Bhu aadhaar में चौदह अंकों का नंबर रहेगा। और वो नंबर जब आप उस ऐप में डालेंगे तो वहाँ पर ज़मीन की पूरी डिटेल निकल आएगी कि इस Bhu aadhaar से कितनी ज़मीन लिंक है, कितना ऐड है।
उससे मालूम चल जाएगा कि किसका Bhu aadhaar card है और उसके नाम पर कितनी ज़मीन है। अगर आप बेचना चाह रहे हैं या फिर आप खरीद रहे हैं किसी से तो उसका नंबर लेके आप देख सकते हैं कि वो जो ज़मीन बता रहा है रियल में उसकी है या फिर नहीं है, उसके नाम पर है या फिर नहीं है और किस जगह पर है, उसका क्षेत्रफल क्या रहेगा, वो भी डिजिटली भी उसको ऐड किया जाएगा। यानी कहने का मतलब है कि जो मैप होता है उसके माध्यम से भी उसको लोकेट किया जा सकता है और जो लेखपाल वगैरह होते हैं उनके माध्यम से भी जो भी क्षेत्रफल होगा उसका वो पूरी डिटेल वहाँ पर ऐड कर दी जाएगी। पूरी तरह से सब कुछ डिजिटल रहेगा, तो ऐसे में फ्रॉड की संभावना नहीं रहेगी और जो लड़ाई झगड़े होते हैं, हिस्सा बंटवारे को लेकर जो समस्या होती है उससे भी निजात मिल जाएगी। क्योंकि जब वहाँ पर रिकॉर्ड रहेगा कि हाँ इतनी ज़मीन है, तो अगर जैसे दो भाई हैं, अगर उनका अलग-अलग बनाया जाएगा कार्ड तो उनका डिवाइड करके वहाँ पर ऐड कर दिया जाएगा, तो वहाँ पर भी ये संभावना ख़त्म हो जाएगी कि बाद में उनका हिस्से बंटवारे को लेकर झगड़ा नहीं होगा। उसके अलावा अगर आप खरीद बिक्री करते हैं तो वहाँ पर भी काफ़ी संभावना रहेगी कि विवाद नहीं होगा, क्योंकि कोई अगर ख़रीद रहा है तो वो देख सकता है कि सामने वाला जो हमें बेच रहा है रियल में उसकी ज़मीन है या फिर नहीं है। और जब खरीद लेगा वो उसके आधार में जब ऐड हो जाएगी, यानी कि जब उसके Bhu aadhaar में ज़मीन ऐड हो जाएगी तो वो भी ईज़िली वो उस ऐप के माध्यम से चेक कर पाएगा कि उसे ज़मीन उसके नाम पर ट्रांसफ़र हो गई है, और जो बेचेगा उसके आधार से हट जाएगी ज़मीन, जो खरीदेगा उसके आधार पर ऐड हो जाएगी। तो ये प्रोसेस बहुत अच्छा है और इससे काफ़ी समस्याओं का समाधान होने वाला है। अब बात करते हैं कि आखिर ये बनेगा कैसे। तो देखिए, इसके बनाने के लिए जो ज़मीन से संबंधित जो अथॉरिटीज़ होती हैं, यानी कहने का मतलब है कि इसके जो अधिकारी होते हैं, खासकर अगर हम लेखपाल की बात करें तो जो ज़मीन का डिटेल होती है ये लेखपाल के अंडर में आती है, सारा हिसाब किताब उनका होता है। और जो ज़मीन लिखवाते हैं, खरीदते हैं, बेचते हैं, वो तहसीलदार के माध्यम से होता है। तो इन सभी अधिकारियों के माध्यम से ही आपका Bhu aadhaar बनाया जाएगा। आपके गांव में कैंप लगेगा, सर्वे होगा और ये सभी अधिकारी लोग आएंगे और वो लोग आपका Bhu aadhaar बनाएंगे और जो भी आपकी ज़मीन होगी उसको यही लोग ऐड करेंगे। तो ये जो पूरा प्रोसेस रहेगा ये इसी प्रकार से रहेगा। इसका हो सकता है कि ऑनलाइन प्रोसेस इस प्रकार से नहीं रहेगा कि आप कहीं भी जाके बनवा लें, क्योंकि ज़मीन का मामला है और इसका जो अधिकार रखते हैं वही लोग इसको बना पाएंगे, क्योंकि ज़मीन का जो रिकॉर्ड होता है वो लेखपाल के पास में होता है, तो इसलिए वही लोग बनाएंगे। तो आपको इसमें ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। हालांकि बनने का प्रोसेस शुरू हो गया है कुछ जगहों पर, लेकिन आपके क्षेत्र में जैसे ही कैंप लगता है तो आपको वहाँ पर जाना है। आपकी जो भी डिटेल लगेगी, जैसे कि आधार कार्ड हो गया और आपके खेत की खतौनी हो गई, इस तरह की चीज़ें मांगी जाएंगी। हालांकि अभी क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगेंगे इसका कोई ऑफिशियल नोटिस नहीं आया हुआ है, बट लगभग जो बेसिक चीज़ें हैं वो मैं आपको बता रहा हूँ। बेसिक में यही है, आपका मोबाइल नंबर लगेगा, आपका आधार कार्ड लगेगा और आपकी ज़मीन की खतौनी लगेगी। इस तरह के डॉक्यूमेंट्स लगेंगे जिनको लेके आप अपने कैंप में जाएंगे, जहां भी आपका कैंप लगेगा इस कार्ड को बनाने के लिए। जैसे कि जब स्टार्टिंग में आधार कार्ड बने थे तो वहाँ भी जगह-जगह गांव-गांव में कैंप लगाए जा रहे थे, वहाँ पर जाके लोग अपना आधार कार्ड बनवा लेते थे।
सेम उसी प्रकार से Bhu aadhaar भी बनाया जाएगा। आपके क्षेत्र में कैंप लगेगा, वहाँ आपको अपने डॉक्यूमेंट्स लेके जाना है और आपका Bhu aadhaar बन जाएगा और सारी डिटेल भी वही लोग ऐड कर देंगे। तो आशा करते हैं कि Bhu aadhaar से संबंधित जो भी आपके मन में सवाल रहे होंगे उनका जवाब मिल गया होगा और आगे जो भी इस पर अपडेट आएगा उसकी जानकारी भी मैं आपको समय समय पर देता रहूँगा। बट हाँ, अभी बनवाने के लिए आपको ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आपके क्षेत्र में जब कैंप लगेगा तो आपको अपनी डिटेल्स लेके वहाँ जाना है और आपका Bhu aadhaar बन जाएगा। इस जानकारी को अपने दोस्तों में भी शेयर ज़रूर करिएगा ताकि सबको ये जानकारी मिल पाए। और वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, दोस्तों में शेयर भी करिएगा ताकि सबको ये जानकारी मिल पाए। चलिए मिलते हैं ऐसी एक नई जानकारी के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद।